सत्ता और विपक्ष की जो जंग 2015 से सुरू हुई थी उसका अव तक समाप्ति नहीं हो पाया है सत्ता और विपक्ष की लड़ाई में पहले आपने देखा होगा कि किस तरह से नितीश कुमार और लालू परसाद के खिलाफ भारतिये जनतापाटी आग उगलती थी सुसील मोदी ने एक अलग तरह से हमला करने का रास्ता अपना लिया था और हर मंगल बार को वो कागज पत्तर लेकर के बैठ जाते थे और तब तक ये कागज पत्तर का सिलसिला जारी रहा जब तक उन्होंने सरकार को भसा नहीं दिया हलाकि उसके बाद ये काम जब सरकार गिर गई और एंडिये में पुनह नितिश कुमार वापस चले गए घर वापसी हो गई उनकी उसके बाद से ये जिम्मा अब जदियू के नेताओं ने उठा लिया सुशिल मोदी यदा कदा छोटी छोटी टीपनिया करके लालू परसाथ और तेजश्वी यादों हलाकि लालू परसाथ पर ही वो बोलते थे तेजश्वी यादों पर कम बोलते थे लेकिन जदियू के दोनेताओं ने निरज कुमार और संजे सिंग ने पूरी तरह से मोर्चा बंदी कर दी वहीं अजय आलूग भी लगतार हमला करते रहे हैं इस हमले में यदा कदा राजियू रंजन भी कूद जाय करते थे जो की जदियू के प्रवक्ता थे और जदियू के प्रवक्ताओं ने ये मोर्चा अब तक जारी रखा है लेकिन बीच में इस्थित आदा हमला करने में नजर आते थे भाई विरंदर, सक्ति सिंग यादो और मिर्तुञे तिवारी इन सभी ने लगतार जो है एक दूसरे की कमिया निकालने और सरकार पर हमला करने का बीड़ा उठा रखा था लेकिन अब ये लड़ाई नेक्स्ट लेबल पे चली गई है बात से तो नितिश कुमार पर जम करके आर जेडी हमलावर हो गई है तेजस्वी आदों ने खुद मोर्चा सम्हाला लेकिन बीच में 10-15 दिनों का एक ऐसा फेज गुजरा जिसमें हमलों का जो दौर था वो थोड़ा कमजोड पड़ा लेकिन ये रूका नहीं जदियू के तरफ से लगतार हमले हो रहे थे और अंततह तेजस्वी आदों को फिर से बीड़ा उठाना पड़ा और अब तो उन्होंने एक महीने का फाइनल अल्टीमेटम नितिश कुमार को दे दिया है तेजस्वी आदों ने कल कोर कमीटी की बैठक की पूरे राज्य भर के महा से आये हुए अध्यक्ष उपाद्यक्ष के साथ बैठक करके और पार्टी के जो बरिष्ट नेता हैं उनके साथ मंत्रना के बाद उन्होंने कई ऐसी बाते सामने रखी जिसको ले करके नितिश कुमार के मुस्किलें बढ़ ज़ती है तेजस्वी आदों ने नितिश कुमार को एक महिने का अल्टीमेटम दिया और साफ तोर पर कह दिया कि अगर एक महिना में इस्थिती नहीं सुधरती है तो नितिश कुमार की सिकायत वो सीधे राष्ट पती से करेंगे एक चिट्टी भी उन्होंने लिखी है और चिट्टी लिख करके उन्होंने राज सरकार के क् है उने son के अंका त्युश नितिश कुमार को लेकर लेकर वी तरह कमले कर रही है और उनके इक अपाल पर प्रसन खड़े कर रही है वो निश्यत रुप से नितीश कुमार को परिशान करने वाली है और उनकी परिशानिया अब चेहरे पर ट्रकट भी होने लगी है इन सब के बीच में अंती मल्टी में तम देते हुए कहीं ने कहीं तेजस्वी आदों ने नितीश कुमार के लिए अब एक चैलेंज दे दिया है एक महीने के अंदर में अगर वैसा नहीं करते हैं तो तेजस्वी आदों राष्टपती महोदे के पास जाएंगे और वहां जाकर के पिहार को बचाने और नितीश कुमार पर कारवाई करने की बात कहेंगे यह पहली बार होगा जब इस तरह का कोई भी एक्षन नितीश कुमार के उपर किया जाएगा इसके साथ ही सीधे तोर पे तेजस्वी आदों ने कहा है कि केंदर सरकार और राष्टपती पहल करते हुए अच्छे और नए अधिकारियों की नियुक्ती बिहार में करें जिससे की कहीं न कहीं बिहार में शुशासन नजर आए पु है और यह भी कहा है कि हत्या पर कोई राजनीत नहीं होनी चाहिए लेकिन क्या चूप रहने से नितीश कुमार संभल जाएंगे सुधर जाएंगे लगतार हत्याओं का दौर जारी है और अपराधी सक्रिये है नितीश कुमार के पुलिस सराब के ठेके जबकि बंद हो गये ह है तब भी धर पकड में लगी रहती है उगाही में लगी रहती है और इधर अपराधी अपना काम करके चल जाते हैं हलाकि यह आरोप तो नितीश कुमार पर सत्ता में बैठे उनके साथ ही भी कर रहे हैं इन सब के बीच में अब देखने वाली बात होगी कि तेजस्षी आप हमारा सहयोग करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से आप देख रहे होगे कि नीचे में एक यूपी आई नंबर दिया हुआ है उससे आप हमें सहयोग कर सकते हैं और सची पत्रकारिता को आपका यह सहयोग बड़ा ही कारगर और सहयोग के लिए धन्यवाद के पात् अब्सक्राइब कर लिए ओजेगो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़बर रूप मुफ्त में मिल जाए अगर रूप पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता निए तो ज्वाइन बटन दबा दी पेटियम नंबर नोटकली 9 9386 816 700 धन्यवाद